Welcome दोस्तों, CRIC FANTASY LEAGUE में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम टीम बनाएंगे कोपा अमेरिका जो मैच खेला जाएगा Bolivia vs Uruguay के बीच में। बात करें मैच की तो मैच स्टार्ट होगा ढाई बजे। बोलिविया की बात करें तो लास्ट मैच ये दोस्तों चिली से जीरो वन से लॉस करके आ रहे हैं और जिस तरीके से बोलिविया का डिफेंस खेला अगेंस्ट चिली काफ़ी इंप्रेसिव था। वहीं उरुग्वे की बात करें तो ये लास्ट मैच अपना चिली से वन वन से ड्रॉ करके आ रहे हैं। अगर बात करें टीम क्वालिटी की दोस्तों तो उरुग्वे के पास प्लेयर क्वालिटी बहुत अच्छी है as compare to Bolivia, but Bolivia भी हो सकता है सरप्राइज कर दे उरुग्वे को। हाँ, इस मैच में विन उरुग्वे हंड्रेड परसेंट करना चाहिए क्योंकि इनके प्लेयर की क्वालिटी बहुत अच्छी है और हम लोग हेड टू हेड में उरुग्वे फेवरेट ही जाने वाले हैं। बोलिविया की बात करें इक्यासी पोजीशन इनकी फीफा रैंकिंग है, वहीं उरुग्वे नाइन पोजीशन पे है। क्लियर कट फेवरेट आपका उरुग्वे होना चाहिए स्पेशली हेड टू हेड में। हाँ, जीएल में आप चाहो तो बोलिविया फेवरेट टीम अपनी बना सकते हो। बोलिविया का जो सेकंड मैच था दोस्तों पराग्वे से था, जहां पे पराग्वे ने तीन गोल किया था। पराग्वे का अगर अटैक देखा जाए तो अच्छा है, सेम मुझे ऐसा लगता है जैसे पराग्वे का अटैक है दोस्तों वही अटैक उरुग्वे का है, बट बोलिविया ने जो टक्कर दिया स्पेशली चिली को, इनका जिस तरीके से डिफेंस खेला काफ़ी अच्छा था। और इस मैच में अगर वही तरीके से ये लोग प्लेइंग इलेवन लेके आए दोस्तों तो मुझे ऐसा लगता है कि ये लोग उरुग्वे को भी रोक सकते हैं, एक लो स्कोरिंग मैच देखने को मिल सकता है। बट जो मेरा प्रिडिक्शन है इस मैच में दोस्तों स्पेशली एक टू जीरो विन उरुग्वे होगा। हो सकता है बोलिविया अगर पेनाल्टी ना मिला इनको तो ये जीरो देखने को मिल सकता है, अगर पेनाल्टी मिला तो ये जीरो से वन हो जाएगा, एक गोल बोलिविया कर सकता है क्योंकि ये जिस तरीके से खेला है दोस्तों काफ़ी इंप्रेसिव रहा है। प्लेइंग इलेवन की बात करें दोस्तों तो बोलिविया की प्लेइंग इलेवन कुछ इस तरीके को देखने को मिल सकती है। लैम्पेन के कीपर होंगे। सवेंड्रा की बात करें तो ये आपको देखने, दिखने वाले हैं राइट बैक पे। क्विंटोरस जिसिनो ये आपको सेंटर बैक पे दिखेंगे। फर्नांडिस लेफ्ट बैक पे दिखने वाले हैं। स्पेशली मैं यहाँ से चारों डिफेंडर को इग्नोर करने वाला हूँ। हाँ, अगर आपको सेफ जाना है तो सवेंड्रा के साथ जा सकते हो। ये सूडा अमेरिका जो बोलिविया में होता है दोस्तों वहाँ पर खेला था, बहुत ही शानदार इसका क्लब फॉर्म गया था सूडा अमेरिका में। स्पेशली कोपा अमेरिका में दोस्तों ये एक गोल भी कर चुका है। तो एक डिसेंट से पिक होने वाले, स्पेशली एक सेफ कॉल होंगे यहाँ से सवेंड्रा। तो मैं अभी के लिए सवेंड्रा को यहाँ से पिक करूँगा और इन तीनों को इग्नोर करूँगा। हाँ, जीएल में आप अगर चाहो तो यहाँ से दोस्तों फर्नांडिस को कैप्टन वाइस कैप्टन अपना बना सकते हो, अगर इनके डिफेंस से किसी को कप्तान वाइस कप्तान बनाना है तब। क्विंटोरस जिसोनो इग्नोर किया जा सकता है। बात करें वाका की दोस्तों तो वाका इस बंदे का ना तो क्लब फॉर्म बहुत ही शानदार रहा है, ना तो इसका जो बोलिविया के साथ दोस्तों जो फॉर्म है वो ठीक रहा है, तो वाका को मैं अपनी टीम में इग्नोर करूंगा। हाँ, आप इनको चाहो तो ट्राई कर सकते हो, बट मैं वाका के साथ जाने वाला नहीं हूँ। जस्टियानो की बात करें दोस्तों, ये डिफेंसिव पॉइंट अच्छा देगा, अगर आपको ट्राई करना है तो जस्टियानो के साथ जा सकते हो। क्लब फॉर्म काफ़ी अच्छा नहीं रहा है दोस्तों इनका, ना तो बोलिविया के साथ इनका फॉर्म ठीक रहा है, बट मैं इसको हो सकता है अपनी टीम में रिकमेंड करूँ। बेजारानो की बात करें दोस्तों तो ये आपको अटैकिंग मिड पे दिखने वाले हैं। स्पेशली ये सुपर लीग ग्रीस में खेला था, जहाँ पे दोस्तों सत्ताईस मैचेस खेला था, विथआउट स्कोर था, ना तो गोल किया था ना तो असिस्ट किया था। बट मुझे ऐसा लगता है ये दोनों पिक यहाँ से इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, स्पेशली उरुग्वे जैसी टीम के सामने। आर्चे की बात करें दोस्तों तो आर्चे एक इंप्रेसिव पिक बन सकते हैं। ये बंदा दोस्तों जो जो दोस्तों स्पेशली जो बोलिवियन लीग होता है वहाँ पे तीन मैचेस खेला था, तीन असिस्ट किया था, असिस्ट पोटेंशियल बंदे के अंदर है। उसके साथ साथ दोस्तों ये बंदा वर्ल्ड कप क्वालिफायर के चार मैचेस में एक गोल किया था और दो असिस्ट किया था, तो एक डिसेंट से पिक होने वाले हैं। आर्चे इनके मिड से मस्ट पिक ऑप्शन होने वाले हैं। चूरा अल्वारेस मैं दोनों को इग्नोर करूंगा, स्पेशली यहाँ से चूरा यूरेस पिक बन सकते हैं। अगर आपको किसी एक को ट्राई करना है तो यहाँ से चूरा के साथ आप जा सकते हो। अल्वारेस को आंख बंद करके इग्नोर कर सकते हो। पेनाल्टी की बात करें दोस्तों तो यहाँ से पेनाल्टी लेने वाला है, स्पेशली यहाँ से लेगा बेजरानो, ये पेनाल्टी लेने वाले हैं। बात करेंगे दोस्तों, अब बात करेंगे दोस्तों उरुग्वे के प्लेइंग इलेवन की। तो उरुग्वे का जो प्लेइंग इलेवन हो सकता है कुछ इस तरीके को देखने को मिल सकता है। स्पेशली इनके प्लेइंग इलेवन में मुझे ऐसा लगता है यहाँ पे चेंजेस देखने को मिल सकता है। यहाँ पे दोस्तों इनके मिड में हो सकता है बहुत सारे चेंजेस देखने को मिले। इनका कीपर होगा मुसलेरा। गोनालेस की बात करें दोस्तों तो ये आपको राइट बैक पे दिखने वाले हैं। दो सेंटर बैक गिमनेस, गोडिन और वीना लेफ्ट बैक खेलेंगे। यहाँ से चारों डिफेंडर स्पेशली इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। गोनालेस की बात करें दोस्तों तो गोनालेस जो क्लब फॉर्म रहा है ठीक ठाक रहा है, आप ट्राई कर सकते हो, एज अ वीसी ट्राई किया जा सकता है स्पेशली जीएल में। गिमानेस की बात करेंगे तो गिमानेस एथलेटिको मैड्रिड से खेलता है, डिसेंट से पिक बन सकते हैं, बट एथलेटिको मैड्रिड के साथ इनका फॉर्म उतना बेटर नहीं रहा है। हाँ, यूरो कप में भी ठीक ठाक खेले हैं। गॉडिन दोस्तों मस्ट पिक ऑप्शन होने वाले हैं, कैगलियारी से खेलता है, हेडर में अच्छा है, कभी भी स्कोर कर सकता है, एक डिसेंट से पिक बन सकते हैं। बिना की बात करेंगे दोस्तों स्पेशली ये दोस्तों पालमरीज से खेलता है, अस्सी पोटेंशियल बंदे के अंदर गोल स्कोरिंग थ्रेट भी रहने वाला है। तो वीना इनके डिफेंस से एक कप्तान वाइस कप्तान का पिक बन सकता है स्पेशली जीएल में। तो यहाँ से दोस्तों आप वीना को जरूर ट्राई करना जीएल में, at least as a VC जरूर ट्राई करना, वीना को और गोनालेस इन दोनों को जरूर ट्राई करना। बात करेंगे दोस्तों इनके मिड से तो वेसिनो ये आपको राइट विंग पे दिखने वाले हैं। बेसिनो की बात करेंगे, इनका सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज बहुत हाई है। इंटर मिलान से खेलता है दोस्तों, इंटर मिलान से खेलते हुए अट्ठाईस मैचों में तीन गोल और तीन असिस्ट किया था।
एक असिस्ट ये कर दिया है स्पेशली कोपा अमेरिका में, इसलिए इसका सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज बहुत हाई है, बट मैं इनके साथ नहीं जाने वाला हूँ। अगर आपको सेफ खेलना है तो वेसिनो के साथ आप जा सकते हो, कभी भी स्कोर कर सकते हैं, स्पेशली बोलिविया जैसे टीम के सामने। अगर ये एक गोल कर देते हैं दोस्तों तो हम लोग लॉस कर जाएंगे। अगर आपको सेफ जाना है तो किसी एक डिफेंडर को ड्रॉप करके आप दो मिनट के साथ भी खेल सकते हो। स्पेशली यहाँ से चाहो तो आप गिमनेस को ड्रॉप कर सकते हो। वेसिनो दोस्तों, वेसिनो जैसा मैं बताया कि एक सेफ पिक होंगे। वलवार्डे की बात करेंगे दोस्तों, वलवार्डे रियल मैड्रिड से खेलता है, स्पेशली मैं इनको इग्नोर करने वाला हूं, बट जीएल में आप जरूर ट्राई करना। क्रूज की बात करेंगे, क्रूज की बात करें, ये दोस्तों अर्जेंटीना प्रीमियर डिवीज़न में खेलता है। बंदे के अंदर स्कोरिंग एबिलिटी है, कभी भी स्कोर कर सकता है। तो जीएल का एक बहुत बड़ा कप्तान वाइस कप्तान यहाँ से क्रूज होने वाला है, तो क्रूज को कप्तान वाइस कप्तान जरूर ट्राई करना जीएल में। अब बात करते हैं दोस्तों इनके सबसे बेस्ट पिक की, जो मुझे लग रहा है स्पेशली अराकैस्टा, ये मुझे बहुत बड़ा पिक लग रहा है। हो सकता है ये फ्लॉप हो जाए, हो सकता है ये माइनस पॉइंट दे दे, कुछ भी हो सकता है दोस्तों। तो इनके प्लेस पे आप वेसिनो के साथ सेफ जा सकते हो। मैं अभी अराकैस्टा के साथ जा रहा हूँ दोस्तों। ये बंदा फ्लेमेंगो से खेलता है, बंदे ने बहुत ज़्यादा इंप्रेस किया था दोस्तों, आठ गोल किया था और नौ असिस्ट किया था, लगभग ये ट्वेंटी नाइन मैचेस खेला था। अब दोस्तों ट्वेंटी नाइन मैचेस में सेवनटीन स्कोर किया है, तो मैं इसको ड्रॉप करने के मूड में बिल्कुल भी नहीं हूँ। हाँ, हो सकता है ये सिक्सटी फाइव मिनट में सब्सटीट्यूट हो जाए, तो लास्ट मोमेंट पे अगर ये इसी पोजीशन पे खेलते हैं तो मैं इनके साथ रिस्क लेने वाला हूँ, स्पेशली हेड टू हेड में। यहाँ से जो सेफ पिक होगी आप इन दोनों के साथ जा सकते हो, वैसिनो वलवार्डे ये सेफ पिक हो सकते हैं। कवानी सौरेज मस्ट पिक होने वाले हैं, स्पेशली यहाँ पे कप्तान सौरेज वाइस कप्तान कवानी होंगे। आप चाहो तो इसको इंटरचेंज भी कर सकते हो, एज ए कैप्टन कवानी को कर सकते हो, as a vice captain Suarez के साथ भी आप जा सकते हो। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ से जो मस्ट पिक होने वाले हैं, स्पेशली इनके चारों डिफेंडर के साथ मैं जाऊंगा। यहाँ से आराकास्टा वेसिनो, ये आपकी कॉल होगी कि आपको किसके साथ जाना है। ये सेफ है, ये रिस्क है, इतना ध्यान रखना। यहाँ से कवानी सौरेज, ये दोनों मस्ट पिक हैं। तो यहाँ से मैं सात के साथ जाने वाला हूँ दोस्तों। और बोलीविया के चार प्लेयर जो होने वाले हैं स्पेशली यहाँ से, यहाँ से दोस्तों, यहाँ से आप चाहो तो सवेड्रा के साथ भी जा सकते हो। तो ये मेरे चार प्लेयर हैं। सवेड्रा सेफ होगा दोस्तों, अगर ये असिस्ट भी कर दिया तो हम लोग लॉस कर जाएंगे, क्योंकि इसका सिलेक्शन परसेंटेज 80% प्लस होने वाला है। तो दोस्तों ये सेफ पिक होगा। तो अब बात करते हैं दोस्तों ड्रीम इलेवन टीम प्रीव्यू की। तो फाइनली ये मेरी टीम है जिसके साथ मैं खेलने वाला हूँ। आप चाहो तो इसमें अपने तरीके से चेंजेस कर सकते हो, स्पेशली कप्तान वाइस कप्तान ये सेफ होगा, इतना ध्यान रखना। ये कप्तान सेफ होगा, वाइस कप्तान भी सेफ होगा। आप थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हो तो कवानी को एज ए कैप्टन कर सकते हो, जैसा मैंने किया हूँ। बट दोस्तों हो सकता है मैं लास्ट मोमेंट पे चेंज कर दूँ, तो मैं सेफ जाने वाला हूँ। स्पेशली इस मैच में सौरेज मेरे कप्तान होंगे, कवानी मेरे वाइस कप्तान होंगे। ये आप चाहो तो तीन मेंबर चार मेंबर में चेंज करके भी खेल सकते हो। अब यहाँ से देख सकते हो डी एराकेस्टा मेरी टीम में है। आप इनके प्लेस पे वेसिनो को ट्राई कर सकते हो जो पिछले मैच में एक असिस्ट किए हैं, तो एक डिसेंट से पिक वेसिनो भी बन सकते हैं। तो वेसिनो को अगर आपको ट्राई करना है दोस्तों तो यहाँ से अराकेस्टा को ड्रॉप कर दो, या दोनों के साथ जाना है तो यहाँ से हो, हो सके तो आप गिमनेस को ड्रॉप कर दो। ये चीज़ें आप कर सकते हो, या गोडिन या गिमनेस दोनों में से किसी एक को ड्रॉप करके आप स्पेशली यहाँ से दोनों को ट्राई कर सकते हो, वेसिनो अराकेस्टा। वेसिनो सेफ होगा, इतना ध्यान रखना, मैं बार बार बोल रहा हूँ दोस्तों, वेसिनो सेफ होगा, अराकेस्टा रिक्स होगा, बट इसके जो स्टैट्स हैं मैं उसके बेस पे जा रहा हूँ। ये प्लेयर मुझे इंप्रेसिव लगा है दोस्तों, मैं इसको ट्राई करने वाला हूँ। यहाँ से बात करेंगे दोस्तों अभी के लिए सेवाइड्रा है, वाका है और बेचा राइनो है। बेचा राइनो हो सकता है मैं इनके प्लेस पे लास्ट मोमेंट पे किसी एक मिड को ट्राई कर लूँ। स्पेशली हो सकता है दोस्तों मैं क्रूज के साथ जाऊँ, सॉरी आर्चे के साथ जाऊँ, ये चीज़ें मैं कर सकता हूँ इन प्लेस आप बेजरानो, क्योंकि ये माइनस में भी आपको लेके जा सकते हैं, सामने की टीम स्कोर कर सकती है, क्योंकि इनके प्लस इनके पास दोस्तों अटैकिंग क्वालिटी है, ये कभी भी अच्छा ठीक ठाक स्कोर कर सकते हैं। तो स्पेशली दोस्तों मेरी ये टीम है। हाँ, कुछ प्लेयर हैं जो अगर खेलते हैं तो आप उनके बारे में ध्यान से सुन लो, अगर वो खेलते हैं तो उनमें से कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। स्पेशली दोस्तों यहाँ से मिड से बात करेंगे, मिड से बात करेंगे दोस्तों यहाँ से जो प्लेयर इंपॉर्टेंट बन सकता है स्पेशली यहाँ से नैंडेस, ये प्लेयर दोस्तों अगर ये प्लेयर स्टार्ट करता है, नाहिटन नैंडेस सीरिया कैग्लियारी से खेलता है दोस्तों, इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं। स्पेशली इनका उरुग्वे के साथ फॉर्म अच्छा रहा है तो आप ट्राई कर सकते हो। बेटान कर की बात करें दोस्तों तो आप इनको इग्नोर कर सकते हो। जुवेंटस से खेलते हैं, असिस्ट पोटेंशियल बंदे के अंदर है, असिस्ट कभी भी कर सकता है, अगर खेलेंगे तो मुझे लगता है एज ए विंगर स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ से दोस्तों बात करेंगे स्पेशली टोरेरो को, अगर ये बंदा स्टार्ट करता है तो ट्राई किया जा सकता है, एटलेटिको मैड्रिड से खेलता है, तो ये सारे आपके जीएल के पिक हैं, आप जीएल में ज़रूर ट्राई करना। अब दोस्तों यहाँ से जो एक डिसेंट सा पिक निकल के आता है स्पेशली एन डेला क्रूस, अगर ये बंदा स्टार्ट करता है दोस्तों तो इसको किसी तरीके से आप अपनी टीम में एडजस्ट करने की कोशिश करना, क्योंकि ये बंदा स्पेशली उरुग्वे के साथ काफ़ी अच्छा करता है। बात करेंगे दोस्तों एफ गोरियान की, इनको जीएल में आप ज़रूर ट्राई करना, ये जीएल में अच्छा कर सकते हैं स्पेशली, और कोई उतना खास खास ऑप्शन मुझे नहीं दिखा है दोस्तों। रोड्रिगेज की बात करें तो रोड्रिगेज दोस्तों ये लीगा एमएक्स से खेलता है, क्रूज अजुल से खेलता है। अगर ये बंदा स्टार्ट करता है, अगर इसका पोजीशन एज अ विंगर होता है, लेफ्ट या राइट कुछ भी खेले, अगर एज अ विंगर स्टार्ट करता है दोस्तों तो आंख बंद करके अपनी हेड टू हेड टीम में किसी तरीके से एडजस्ट करने की कोशिश करना जय यहाँ से जोनाथन रोड्रिगेस की। अगर स्टार्ट करता है तो एज अ विंगर स्टार्ट करता है तभी इसको अपनी टीम में एडजस्ट करने की कोशिश करना है। ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग दोस्तों। तो <coughs> फाइनली वेसिनो या दोस्तों यहाँ से अराकेस्टा, ये आपकी कॉल होगी कि आपको किसके साथ जाना है। कप्तान वाइस कप्तान जो अभी सेफ होने वाले हैं दोस्तों, आप देख सकते हो सौरेज और कवानी, ये दोनों कप्तान वाइस कप्तान सेफ होने वाले हैं। आप इन्हीं के साथ कप्तान वाइस कप्तान जाना। तो फाइनली ये मेरी टीम रहा, ये मेरा प्रेडिक्शन रहा दोस्तों। वीडियो बहुत दिन से नहीं आ रहे हैं, लगभग कल से कह सकते हैं, लेकिन उसका सबसे बड़ा रीज़न है कि मेरी हेल्थ बहुत ही इस समय ठीक नहीं है। हो सकता है आगे वीडियो कुछ दिन के लिए बंद करना पड़े दोस्तों, तो किसी तरीके से एडजस्ट कर लेना। बस आपका सपोर्ट, आपका प्यार ऐसे मिलता रहेगा दोस्तों तो हम जल्द ठीक हो जाएंगे, उम्मीद यही है, फिर आपके साथ जुड़ेंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो ना आए तो प्लीज़ साथ बने रहना, छोड़ना मत। Thank you दोस्तों, I love you, bye bye, take care and best of luck.